Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India live. तो आज इस क्लास के अंदर biochemistry का जो चैप्टर नंबर सेवन है विटामिन्स, उसके टॉप टेन क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, उन्हें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक प्रोवाइड कराया गया है, तो मेक श्योर कि आप उस लिंक के साथ जरूर ज्वाइन हो जाइए। इसी के साथ ही साथ आपको ये मैं बता दूं कि जितने भी सवाल हैं इनको प्रीवियस ईयर के पेपर्स को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है, यानी कौन से चैप्टर से सबसे ज्यादा सवाल आए हैं या फिर आ, किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर से किस टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये सारी की सारी चीजें वहीं से ली गई हैं। ठीक है, तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। सबसे पहले आप लोग फार्मेसी इंडिया ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। जो भी अगर डी फार्मा फर्स्ट ईयर या डी फार्मा सेकेंड ईयर से रिलेटेड आपको किसी भी तरीके का कोई भी कोर्स ज्वाइन करना है या फिर जो भी आपको Test Series वगैरह ज्वाइन करनी है तो आप इजीली कर सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैं आपको सारे के सारे क्वेश्चंस बता देती हूँ कि कौन-कौन से सवाल है और उसके बाद हम लोग आंसर्स की तरफ चलेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है what are vitamins, give a classification of vitamins. Next, differentiate between fat and water soluble vitamin. Explain the terms pernicious anaemia, nyctalopia और glossitis. Explain the biological roles of vitamin A, give biological roles and deficiency of vitamin C. इसके बाद give daily requirement of the following vitamin A, B six, C and D. Next, give a table of vitamin along with their, uh, deficiency disorders. और उसके बाद है what are coenzymes, what are the biological functions of coenzyme. Second last question, give the functions and deficiency disorders of vitamin B twelve. और लास्ट सवाल, write the name of coenzymes of vitamin B complexes. तो ये आपके पास है सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है, जिनको एक एक करके हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल के साथ। सवाल है व्हाट आर विटामिन्स, यानी विटामिन्स होते क्या हैं, ठीक है, और उनका एक क्लासिफिकेशन भी आपको बताना है कि किस तरीके से हम लोग विटामिन्स को क्लासिफाई करते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि विटामिन्स होते क्या हैं। देखो आप लोग जानते ही होंगे विटामिन ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो आपकी बॉडी के नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, Vitamins are organic compound that are very essential for various biochemical process in the body which are required in very small amount. ऐसा नहीं है आपको बहुत ज्यादा अमाउंट में चाहिए होते हैं ये जो विटामिन्स होंगे, ठीक है, बहुत कम अमाउंट में चाहिए होते हैं, ट्रेस अमाउंट में इनकी रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगर, अ, ना खाएँ ना इनको हम लोग कंज्यूम करें तो काम चल जाएगा, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि इनकी कमी से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने के लिए मिल सकती है। चलिए, to maintain normal health and development. इसके बाद अनलाइक मैक्रोन्यूट्रिएंट, जैसे कि आपके पास कार्बोहाइड्रेट होते हैं, प्रोटीन है, लिपिड्स है, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट है, यानी ये वो चीजें हैं जो आपको बहुत ही ज्यादा अमाउंट में चाहिए होती है। विटामिन आपको एनर्जी प्रोवाइड नहीं करता है, याद रखिएगा, किसी भी प्रकार का कोई भी विटामिन आपको एनर्जी नहीं देगा। हाँ, वो एनर्जी रिलीज करने में जरूर हेल्प कर सकता है, लेकिन इनसे हमें एनर्जी नहीं मिलती है, ठीक है। चलिए, and they are crucial for process, for example immune function, energy production and maintaining healthy skin, vision and more. बहुत सारी चीजें ऐसी आपकी बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए, बोन्स के लिए, है ना, कुछ पर्टिकुलरली ऑर्गन्स होते हैं, ब्लड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है विटामिन। अब अगर बात आ जाती है इसके क्लासिफिकेशन की, तो विटामिन्स को आप दो तरीके से क्लासिफाई करते हो। पहला है वाटर सॉल्युबल, दूसरा है फैट सॉल्युबल। वाटर सॉल्युबल वो होगा जो कि पानी में इजीली सॉल्युबल हो जाए, फैट सॉल्युबल वो होगा जो एब्जॉर्ब होने के लिए सबसे पहले लिपिड के अंदर सॉल्युबल होता है, फिर लिपिड के थ्रू वो एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। चलिए, अब फैट सॉल्युबल और वाटर सॉल्युबल के बारे में अगर बात की जाए तो ये जो वाटर सॉल्युबल है ये दो तरीके का होता है, एक तो होता है विटामिन बी और एक होता है विटामिन सी। अगर सबसे पहला देखा जाए नॉन बी कॉम्प्लेक्स यानी विटामिन सी, विटामिन सी जिसका नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। और ये जो दूसरा है यानी कि बी कॉम्प्लेक्स वाले, इसके अंदर आपके आठ कॉम्प्लेक्सेस आ जाते हैं विटामिन बी के अंदर, ठीक है। ये दो टाइप्स का होता है। पहला है एनर्जी रिलीजिंग, जैसे कि मैंने आपसे बोला कि आपको एनर्जी नहीं देते लेकिन एनर्जी रिलीज करने में जरूर हेल्प करेंगे, मेटाबोलाइजेशन, अ, मेटाबोलाइजेशन में हेल्प करेंगे कार्बोहाइड्रेट के, प्रोटीन के, लिपिड के, ठीक है। तो ये एनर्जी रिलीजिंग होते हैं। कौन कौन से इसके अंदर आएँगे, जैसे कि आप लोगों ने थायमीन का नाम सुना होगा, B one, B two, B three B C के अंदर आता है, उसके बाद बी फाइव बी सी के अंदर आता है, B six, B six is pyridoxine, तो इसको यहाँ कर लेना, और बायोटिन होता है बी सेवन, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा, vitamin B six and vitamin B seven, ये आपके पास ऐसे छह विटामिन हैं जो कि एनर्जी रिलीज करने में हेल्प करेंगे। और किसके अंदर आते हैं, ये वाटर सॉल्युबल है। दूसरा हमारे पास है हिमेटोपोइटिक, जो कि आपके ब्लड सेल्स बनाने में काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ऐसा नहीं है कि ब्लड सेल्स में ये बिल्कुल काम नहीं करेंगे, करेंगे, लेकिन मेन काम इन्हीं का होगा, जैसे विटामिन बी नाइन और विटामिन बी ट्वेल्व।
ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन हो गया वाटर सॉल्युबल का। फैट सॉल्युबल आप लोग जानते ही हैं, ए डी ई एंड के, कीड़ा से आप लोग इसको याद रख सकते हैं, के ई डी ए, कीड़ा, ठीक है। चलिए यहाँ पर ए होता है रेटिनॉल, डी होता है कैल्सीफेरॉल, ई होता है आपका फाइलोक्विनोन, ई होता है, ये जो ई है this is tocopherol, and then last K is phylloquinone. इनको याद करना भी बहुत इजी है, आप खुद ही देखो, रेटिनॉल, कैल्सीफेरॉल, ठीक है, इसके बाद टोकोफेरॉल एंड देन फाइलोक्विनॉन। तो आपको एक ही तरीके की साउंड आ रही होगी इनके नाम में, ऐसे आप लोग भी याद रख सकते हैं। चलिए कोई नहीं, अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Differentiate between water and fat soluble vitamin. अब fat and water soluble vitamin के बीच का डिफरेंस क्या है वो देख लेते हैं। सबसे पहले जैसे कि नाम इंप्लाई कर ही रहा है सॉल्युबिलिटी, इनकी सॉल्युबिलिटी फैट्स या फिर ऑयल्स के अंदर होती है, और ये जो वाटर सॉल्युबल है ये वाटर में सॉल्युबल होंगे, as simple as that. Storage कैसा होगा बॉडी में, स्टोरेज होगा कि नहीं होगा। देखिए अगर बात की जाए फैट सॉल्युबल विटामिन की, जो कि आपके पास ए डी ई एंड के होंगे, ठीक है, ये कहाँ स्टोर होता है, लिवर के अंदर और फैटी टिश्यूज के अंदर ज्यादा समय के लिए। बट अगर बात की जाए आपके, अ, वाटर सॉल्युबल विटामिन की, इनको आप स्टोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, ये स्टोर नहीं होते हैं, और बाकी जो भी एक्सेस अमाउंट होगा वो यूरिन के थ्रू बाहर भी एक्सक्रीट कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये होगा इनका स्टोरेज। एब्जॉर्प्शन की बात की जाए तो ये डाइटरी फैट्स के साथ इंटेस्टाइन के अंदर एब्जॉर्ब होंगे, क्योंकि फैट सॉल्युबल है, तो सॉल्युबल फैट के अंदर होंगे, फिर फैट जाकर इनको एब्जॉर्ब करवाने में हेल्प करेगा आपके ब्लड के अंदर, ठीक है। इसके बाद वाटर सॉल्युबल डायरेक्टली आपके, अ, अ, एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं ब्लड के थ्रू इंटेस्टाइन से, क्योंकि इनको एब्जॉर्ब होने के लिए किसी तीसरी चीज की रिक्वायरमेंट होती नहीं है। ब्लड है आपका, विटामिन है, एब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है, ठीक है। इसके बाद एग्जाम्पल अभी अभी लिखवाया है, A D E and K fat soluble, बाकी सी एंड बी विटामिन कितने होते हैं, बी के आठ कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। तो ये हो गया आपका वाटर सॉल्युबल। डेफिशिएंसी रिस्क बहुत ज्यादा होता है दोनों का। अगर एक भी विटामिन डेफिशिएंट हो जाता है तो वो अपनी डेफिशिएंसी डिसऑर्डर दिखाएगा ही दिखाएगा। लेकिन अगर बात की जाए फैट सॉल्युबल की तो ये ज्यादा आपके टॉक्सिक होते हैं, can accumulate and lead to toxicity. क्योंकि अगर उनके बारे में बात की जाए, जो भी आपकी, अ, एक्सेस अमाउंट होता है वो यूरिन के थ्रू निकाल दिया जाएगा, लेकिन ये कैसे होगा, तो टॉक्सिक ये होते हैं, ठीक है। Toxicity create fat soluble vitamin करेंगे। वाटर सॉल्युबल बहुत ही रेयरली टॉक्सिक होते हैं, लेकिन उनकी डेफिशिएंसी से ज्यादा प्रॉब्लम्स देखी जाती हैं।
ठीक है, डेफिशिएंट अगर हो जाते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखी जाती हैं। एक्सक्रीशन होगा कि नहीं होगा, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ये स्टोर होते हैं बॉडी में, एक्सक्रीशन नहीं होता है इनका, ठीक है, और वो एक्सक्रीट कर दिए जाएँगे यूरिन के थ्रू, बॉडी से बाहर निकाल दिए जाएँगे। अब टॉक्सिसिटी पोटेंशियल किसका कितना है, फैट सोल्यूबल के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर ज्यादा टॉक्सिसिटी देख, देखने के लिए मिलती है, क्योंकि ये स्टोर हो जाते हैं बॉडी में। अब स्टोर होंगे, टॉक्सिक चीजें स्टोर होती है बॉडी में, तो सोचो जरा क्या होगा फिर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बहुत ही कम रिस्क होता है टॉक्सिसिटी का, लेकिन हाँ यहाँ डेफिशिएंसी से प्रॉब्लम्स होती है। तो इधर टॉक्सिसिटी से दिक्कत, उधर डेफिशिएंसी से, ठीक है, मेन प्रॉब्लम। बाकी डेफिशिएंसी से इधर भी प्रॉब्लम होती है और टॉक्सिसिटी से उधर भी होगी, लेकिन प्राइमरी प्रॉब्लम इधर टॉक्सिसिटी से, इधर डेफिशिएंसी से, ठीक है। टॉक्सिसिटी मीन्स, अ, ज्यादा अमाउंट, डेफिशिएंसी मीन्स कम अमाउंट, क्लियर। तो ये है इन दोनों के बीच का डिफरेंशिएशन। आगे चलते हैं, नेक्स्ट सवाल, explain the terms pernicious anaemia, nyctalopia और ग्लोसाइटिस। सबसे पहला हमारे पास है पर्नीशियस अनीमिया। क्या होता है पर्नीशियस? अच्छा, अनीमिया का मतलब क्या होता है? Anaemia means deficiency of blood, deficiency of blood. और एक ओवरव्यू छोटा सा मैं आपको ये दे दूँ कि पर्नीशियस अनीमिया ये होता है विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से, by deficiency of vitamin B twelve, ठीक है। तो pernicious anaemia is a type of megaloblastic anaemia. What is megaloblastic anaemia? Megaloblastic anaemia एक वो एनीमिया होता है जिसके अंदर आरबीसी का जो साइज है ना वो नॉर्मल से काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से उसके रप्चर होने के जो चांसेस है वो भी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएँगे, ठीक है। चलिए, Pernicious anemia is a type of megaloblastic anemia which occurs when the body is unable to produce enough healthy red blood cells due to the vitamin B12 deficiency. ठीक है, चलिए इसके बाद this condition is most commonly caused by autoimmune destruction of the cells in the stomach that are responsible for, uh, for producing intrinsic factor. अब इसका इससे लेना देना क्या है? देखो, ये जो इंट्रिंसिक फैक्टर आपके स्टमक में यानी ये गैस्ट्रिक एरिया में रिलीज किया जाता है ना, ये रिस्पॉन्सिबल होता है for the absorption of vitamin B twelve. लेकिन अगर ये ही डेफिशिएंट होगा तो विटामिन बी ट्वेल्व भी डेफिशिएंट हो जाएगा, क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। अल्टीमेटली आपको पर्नीशियस एनीमिया देखने के लिए मिलता है। समझ आया? तो ये चीज याद रखिएगा, अगर इंट्रिंसिक फैक्टर की डेफिशिएंसी हो तो भी यही प्रॉब्लम देखने के लिए आपको मिलेगी। रीजन मैंने आपको बता दिया है। दूसरा है निक्टैलोपिया। अब निक्टैलोपिया होता क्या है? देखो साधारण भाषा में समझो, इसको बोला जाता है रतौंधी, समझे, नाइट ब्लाइंडनेस, जिसमें आपको रात में देखने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स होती है। निक्टैलोपिया ये एक प्रॉब्लम है जो कि डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन ए की वजह से होती है।
रेटिनॉल की वजह से होती है। Nyctalopia, commonly known as the night blindness, is a condition where an individual experiences difficulty seeing in low light condition, or, or it can be partial or fully. ठीक है, तो पार्शियल भी हो सकता है और पूरी तरीके से भी हो सकता है ये problem. This condition is typically caused by problems with the retina, the light sensitive layer in the back of the eye. अच्छा, ये रेटिना क्या है? आप लोगों ने एचएपी के अंदर पढ़ा ही होगा। रेटिना एक, अ, लेयर है, इनरमोस्ट लेयर है आपकी आँखों में, जो रिस्पॉन्सिबल होता है इमेज फॉर्मेशन के लिए। ठीक है, इमेज फॉर्मेशन के लिए यहाँ पर होते हैं फोटो रिसेप्टर सेल्स, जिनको आप रोड्स और कॉन्स के नाम से जानते हैं। अब कॉन्स तो आपको डे लाइट में देखने में हेल्प करेगा, लेकिन जो रोड्स है ये मदद करता है रात में यानी डिम लाइट में देखने के लिए। अगर किसी को निक्टालोपिया है तो उनको, उनका ये जो रोड्स होता है ये या तो डेफिशिएंट हो जाएगा या किसी कारण से काम नहीं कर पाएगा। ठीक है, ये मेनली विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होता है क्योंकि रोड्स बनता ही उससे है, समझे? प्रिकर्सर जो है ना रोड्स का, that is vitamin A, retinol. चलिए, sensitive layer at the back of the eye और फोटो रिसेप्टर सेल्स, जिसको आप रोड्स बोलेंगे, that are responsible for vision in dim light और नाइट। समझ आया? चलिए नेक्स्ट इज ग्लोसाइटिस। क्या होता है? Inflammation of tongue, simple inflammation of tongue. क्या ये भी विटामिन की डेफिशिएंसी से होता है? बिल्कुल बिल्कुल, ये भी विटामिन की ही डेफिशिएंसी से होता है। Gloss-, uh, glossitis is an inflammation of the tongue that can cause it to appear swollen, smooth and red. अब ऑब्वियस सी बात है, बोलने में भी दिक्कत होगी, खाना खाने में प्रॉब्लम होगी, हर चीज में प्रॉब्लम होगी। ठीक है, जिस जिस काम के लिए टंग रिस्पॉन्सिबल होती है उस उस काम को करने के लिए दिक्कत आपको देखने के लिए मिलेगी अगर ग्लोसाइटिस हो जाता है। तो it may also leads to change in the texture and appearance of the tongue, making it painful or sensitive, particularly when eating certain foods. ठीक है, तो सिंपल सी चीज है, inflammation of tongue is glossitis और ये प्रॉब्लम होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। Glossitis can occur as a result of various underlying condition, for example nutritional deficiency, vitamins की डेफिशिएंसी से, इन्फेक्शन से, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से, किसी से भी ये प्रॉब्लम देखी जा सकती है। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास तीनों टर्म्स। आगे चलते हैं नेक्स्ट सवाल पर। Explain the biological roles of vitamin A. अब विटामिन ए के बायोलॉजिकल रोल्स क्या-क्या हैं उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास है वो विजन है। मैंने आपको बता ही दिया है कि रोड्स का जो फॉर्मेशन है यानी जो प्रिकर्सर है, that is your vitamin A means retinol. Vitamin A जिसको रेटिनॉल के नाम से भी जानते हैं, वो आपको लो लाइट में देखने में हेल्प करेगा। कैसे करेगा? लो लाइट में कैसे हेल्प करेगा? रोड्स को बनाने के लिए।
है ना। It is involved in the production of pigments in the retina of eye and its deficiency can lead to night blindness. ये हम ऑलरेडी अभी अभी पढ़े हैं, है ना। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है। अब इसके बाद दूसरा है इम्यून सिस्टम। इम्यून सिस्टम में कैसे हेल्प करेगा? देखो ये हेल्प करता है बॉडी के इम्यून सिस्टम को ताकि वो सही ढंग से काम कर सके। और इम्यून सिस्टम का काम क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं, हमारी बॉडी को पैथोजेंस के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करना, ठीक है। तो vitamin A help the body's immune system work properly which protect against illness and infection. Clear. Next is skin and mucous membrane. कैसे? देखो विटामिन ए आपके स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन को, जो कि आपकी, अ, नोज, साइनसेस, माउथ, बहुत सारे एरियाज ऐसे होते हैं जहां पर वो लाइन करेंगे, उनको भी बनाने में हेल्प करता है, ठीक है। चलिए next is growth and development. ये तो होगा ही, सिंपल सी चीज है, चाहे किसी भी विटामिन की बात कर लो, वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में थो-, थोड़ा बहुत योगदान तो जरूर ही देता है, ठीक है। Vitamin A support cell growth and differentiation which is important for the normal formation and maintenance of organs like heart and lungs. चलिए तो ये आपके सारे फंक्शंस हैं। And then reproduction. Vitamin A plays a role in healthy pregnancy and breast feeding. तो ये आपके पास सारे के सारे फंक्शंस है विटामिन ए यानी कि रेटिनॉल के। नेक्स्ट सवाल हमारे पास है कि biological roles and deficiency of vitamin C. Vitamin C यानी कि एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड। अब इसके क्या-क्या बायोलॉजिकल फंक्शंस है और क्या-क्या डेफिशिएंसी इसकी वजह से हो सकती है, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले अगर फंक्शंस के बारे में बात की जाए, ये इसके फंक्शंस है। तो सबसे पहला है collagen synthesis. What is collagen? Collagen होता है एक प्रोटीन, स्ट्रक्चरल प्रोटीन, जो कि कनेक्टिव टिश्यू का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है और इसी के कारण, इसी की वजह से आपका जो कनेक्टिव टिश्यू है वो बहुत ही ज्यादा इलास्टिक होता है, उसके अंदर कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी की प्रॉपर्टी होती है, है ना। तो उसको बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये जो विटामिन सी है। Collagen synthesis, it help the body, uh, produce collagen, a protein that is used to make skin, tendon, ligament, blood vessel and cartilage. कैसा है ये, uh, प्रोटीन? स्ट्रक्चरल प्रोटीन, ठीक है। तो क्या-क्या बनाने में हेल्प करेगा ये कोलेजन? टेंडन बनाने में, स्किन बनाने में, लिगामेंट्स, ब्लड वेसल्स और आपके पास ये जो कार्टिलेज होता है। चलिए ठीक है। Next is tissue growth and repair. It help grow and repair tissues in all parts of the body, ठीक है। नेक्स्ट इज आयरन अब्जॉर्प्शन। कैसे आयरन अब्जॉर्प्शन में कैसे करेगा? देखिए ये जो, अ, विटामिन सी होता है ये आपकी बॉडी को आयरन एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, जो आपके नॉन हीम सोर्सेज होते हैं उनसे, समझे? इसके बाद है एंटीऑक्सीडेंट। बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट आपके पास ये विटामिन सी होता है, आपकी बॉडी को, सेल्स को, उनको सही रखने में, प्रोटेक्ट करने में और उनको हेल्दी रखने में काम करेगा। It is a water soluble antioxidant that help protect cells and keep them healthy. इसके बाद एड्रीनल स्टेरॉइड, अ, सिंथेसिस कैसे? देखो आपकी बॉडी के अंदर जो एड्रीनल कॉर्टेक्स होता है, एड्रीनल ग्लैंड का जो बाहरी हिस्सा होगा, वहां पर काफी ज्यादा अमाउंट में विटामिन सी प्रेजेंट होता है और जो एड्रीनल ग्लैंड्स के स्टेरॉइडल हार्मोन्स होते हैं उनके फॉर्मेशन में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा विटामिन सी होगा। समझ आया जो मैंने बोला? मैंने आपसे कहा कि आपकी बॉडी का जो एक एंडोक्राइन ग्लैंड है जिसका नाम है सुप्रारेनल, या फिर इसी को आप लोग एड्रीनल के नाम से जानते हैं, इसका जो बाहरी पार्ट होता है जिसको कॉर्टेक्स बोला जाएगा, वहां पर काफी ज्यादा अमाउंट में स्टोर्ड रहेगा ये जो विटामिन सी होगा, ठीक है। और इसका काम होता है एड्रीनल ग्लैंड के जितने भी स्टेरॉइडल हार्मोन्स होते हैं उनके फॉर्मेशन में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना, समझे? चलिए नेक्स्ट इज कार्डियोवास्कुलर हेल्थ, यानी कि आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में भी हेल्प करेगा और अल्टीमेटली आपके जो हार्ट डिसीजेस होते हैं उनके रिस्क को कम करने में भी मदद करता है। It can help lower blood pressure and cholesterol, prevent blood coagulation and normalize irregular heartbeat. ठीक है, तो आप लोग कह सकते हैं कि ये डिक्रीज करता है रिस्क ऑफ कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस, समझे? ठीक है। नेक्स्ट इज अ डेफिशिएंसी। अच्छा, डेफिशिएंसी से क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है तो ये भी देख लेते हैं। इसकी डेफिशिएंसी से एक प्रॉब्लम आपने सुनी होगी, स्कर्वे, ठीक है। A deficiency of vitamin C, also known as scurvy, can also a number, can cause a number of symptoms. जैसे कि अच्छा, स्कर्वे आपके एक पर्टिकुलर एरिया की बीमारी नहीं है, एक पर्टिकुलर बॉडी पार्ट की बीमारी नहीं है, इसमें आपकी पूरी बॉडी अफेक्ट होती है। जैसे अगर स्किन के बारे में बात की जाए तो स्केली स्किन हो जाती है, रफ हो जाती है, है ना। स्केली मतलब स्केल्स जैसे दिखाई देने लग जाएंगे, रेड और पर्पल कलर के स्पॉट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे स्किन के ऊपर। इसके बाद हेयर की अगर बात की जाए तो बहुत ही dry, brittle, corkscrew shaped hair हो जाते हैं, ब्राइट रेड हेयर फॉलिकल्स देखने के लिए मिलेंगे। गम्स और टीथ के बारे में बात की जाए तो स्कर्वे के अंदर ब्लीडिंग गम्स हो जाते हैं, स्वॉलन गम्स हो जाते हैं और टीथ की जो, अ, इनकी मजबूती जो होती है ना वो भी धीरे-धीरे खत्म होना शुरू हो जाती है। जॉइंट्स, जॉइंट पेनफुल हो जाएंगे, स्वॉलन हो जाएंगे और फिर पेन भी उनके अंदर होगा।
और fatigueness, weakness, irritability, depression, anaemia, poor wound healing, ये सारी की सारी किसके सिम्टम्स है? स्कर्वी के, जो कि विटामिन सी की डेफिशिएंसी से होता है। बहुत ही खतरनाक बीमारी है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे चलने से पहले मैं आपको डी फार्मा सेकेंड ईयर के रेकमेंड करना चाहूंगी Model Papers, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस के अंदर अवेलेबल हैं, ठीक है, दोनों ही लैंग्वेजेस के अंदर अवेलेबल हैं फ्लिपकार्ट पर विद कैश ऑन डिलीवरी, ठीक है। और ये छह आपके पास मॉड्यूल्स का सेट आएगा, आप दिए गए नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। सिंपलेस्ट लैंग्वेज के अंदर आपको ये सारी चीजें इसके अंदर समझाई गई हैं। और सबसे अच्छी बात यही है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, तो अगर आपको इंग्लिश में समझने में किसी भी पॉइंट को प्रॉब्लम होती है तो आप उसको साथ के साथ हिंदी में भी समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, give daily requirements and sources of the following vitamins A, B six, C and D, ठीक है। डेली रिक्वायरमेंट्स और उनके सोर्सेस क्या-क्या हैं, चार विटामिन्स आपसे पूछे हैं। बात करते हैं सबसे पहले, सबसे पहला हमारे पास है विटामिन ए यानी कि रेटिनॉल। अगर इसकी डेली रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो मैन एंड वुमेन के अंदर दोनों में अलग-अलग होती है, बहुत ही ट्रेस अमाउंट में चाहिए होता है, इतना आप सभी लोग जानते हैं। देखो अगर मेन की बात की जाए तो 900 माइक्रोग्राम, दिस इज माइक्रोग्राम पर डे, ठीक है, और वुमेन के अंदर 700 माइक्रोग्राम की रिक्वायरमेंट होती है पर डे। सोर्सेज इसके बहुत सारे हैं, जैसे कि milk, cheese, butter, green leafy vegetables, cabbage, carrot, red and yellow fruits, fish, liver oils etcetera, बहुत सारे। एक और चीज सोर्सेस के बारे में ये कि विटामिन्स के लिए आपको अलग से कोई अपनी डाइट के अंदर सोर्स को इंक्लूड नहीं करना पड़ता है, ठीक है। जो आप डेली बेसिस पर खाते हो उसी के अंदर आपको विटामिन्स मिल जाते हैं। बस फर्क इतना है कि किसी सोर्स के अंदर कोई विटामिन का अमाउंट बहुत ज्यादा होता है, बहुत किसी का कम होता है। दूध से बनी हुई चीजें आप खाते ही हैं डेली बेसिस पर, कुछ ना कुछ उसके अंदर हर एक विटामिन आपको देखने के लिए मिलेगा, अमाउंट वेरी कर सकता है, ये याद रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट इज बी सिक्स यानी कि पायरिडॉक्सिन। अगर जिनकी एज मैन की बात करें 19 से 50 साल तक के बीच की है, उनमें अराउंड 1.3 मिलीग्राम पर डे रिक्वायरमेंट होती है। इससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, 50 साल से ज्यादा की अगर एज है तो अमाउंट भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा, 1.7 मिलीग्राम पर डे। MG means milligram. Women की एज अगर 19 टू 50 है तो इसमें रिक्वायरमेंट होती है अराउंड 1.3 मिलीग्राम पर डे, और अगर 50 अबव है तो 1.5 मिलीग्राम पर डे।
सोर्सेज इनके भी वैसे ही है, जैसे कि gram wheat, bran, brewers yeast, milk banana, then peanut raisins, cabbage, leg drop mussels, liver, kidney, fresh wheat and meat. ये सारे के सारे क्या होते हैं sources of vitamin B six यानी पायरिडॉक्सिन। इसके बाद हमें दिया है विटामिन सी यानी एस्कॉर्बिक एसिड। ये आपको काफी सही सही अमाउंट में चाहिए होगा, ठीक है, क्योंकि इसके काम भी बहुत सारे होते हैं। मैन में अराउंड 90 मिलीग्राम पर डे और विमेन में अराउंड 75 मिलीग्राम पर डे, ठीक है। इसके सोर्सेस क्या हैं आप लोग जानती हैं, जितने भी सिट्रस फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं जैसे लेमन, ऑरेंजेस, चिली वगैरह, इन सब के अंदर काफी सही अमाउंट में विटामिन सी देखा जाएगा। और इसके लिए क्या भी ये भी खाए जाते हैं जो आपके सप्लीमेंट्स होते हैं, ठीक है। चलो सोर्सेज ऑफ विटामिन सी जैसे कि स्वीट सावर फ्रूट्स यानी सिट्रस फ्रूट जिनको बोला जाता है, myrobalan, then tomato, watermelon, pear, cabbage, pineapple, potato and green leafy vegetable, ठीक है। चलिए and last is vitamin D जिसका नाम है कैल्सिफेरॉल या कॉल कैल्सिफेरॉल, ठीक है। उसका अगर एज वन टू सेवेंटी है तो अराउंड फिफ्टीन माइक्रोग्राम पर डे इतना बनना ही चाहिए बॉडी में, ठीक है। और अगर एज सेवेंटी प्लस है तो ट्वेंटी माइक्रोग्राम पर डे। अगर इंटरनेशनल यूनिट में देखा जाए तो ये एट हंड्रेड इंटरनेशनल यूनिट होती है, है ना। और इसके बाद अगर विटामिन डी के सोर्सेस की बात की जाए तो देखो मिल्क प्रोडक्ट्स तो हैं ही, एग वगैरह भी है, लेकिन सबसे अच्छा जो सोर्स है दैट इज सनलाइट। लेकिन ये भी नहीं है कि सनलाइट में विटामिन डी होता है, ना ना ना, सनलाइट में विटामिन डी नहीं होता है। सनलाइट जब आपकी स्किन के ऊपर पड़ता है तो on the exposure of sunlight आपकी स्किन प्रोड्यूस करती है विटामिन डी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए next question, give a table of vitamin along with their deficiency disorders. अब आपको एक विटामिन की टेबल बनानी है और उनकी डेफिशिएंसीज भी साथ के साथ बताकर चलनी है, ठीक है। तो सबसे पहला हमारे पास जो विटामिन है दैट इज ए यानी रेटिनॉल। इसकी डेफिशिएंसी से होता है जेरोफ्थैल्मिया, जिसको आप नाइट ब्लाइंडनेस, निक्टेलोपिया ये भी बोला जाता है, और वाइटेड स्पॉट, ठीक है। नेक्स्ट इज विटामिन डी यानी कैल्सिफेरॉल, ये होता है rickets and osteomalacia. Rickets infant में देखा जाता है, ऑस्टियोमलेशिया अडल्ट्स के अंदर देखा जाता है, बोन रिलेटेड डिफॉर्मिटीज है ये, ठीक है। नेक्स्ट इज टोकोफेरॉल, जिसकी कॉमन फॉर्म अल्फा टोकोफेरॉल होती है, ये भी याद रखना, ठीक है। टोकोफेरॉल की most common existing form is alpha tocopherol और ये विटामिन ई का नाम है। ये बहुत अच्छा, बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये भी याद रखना। इसके अच्छे अंदर बहुत सारी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है।
स्किन के लिए, बालों के लिए काफी अच्छा है। और इसकी डेफिशिएंसी से inability to produce healthy ovum in female और loss of motility of spermatozoa in male, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स देखी जाती है फीमेल और मेल्स के अंदर respectively. Then red blood cells का जो हीमोलाइसिस है, यानी इमेच्योरिटी जो आपके आरबीसीज होते हैं वो टूटना शुरू हो जाएँगे, उनका ब्रेकडाउन शुरू हो जाता है, ठीक है। तो नॉर्मल लाइफ स्पैन 120 डेज है, अगर उससे कम में वो टूटना शुरू होंगे तो अनीमिया तो होना ही होता है। नेक्स्ट मस्कुलर डिस्ट्रॉफी। इसके बाद है विटामिन के यानी फाइलोक्विनोन, जिसकी वजह से malabsorption of lipid, post traumatic bleeding और इंटरनल ब्लीडिंग देखी जाती है। क्यों? क्योंकि vitamin K is also known as the coagulation factor. Coagulation factor blood clot करने में हेल्प करेगा, अगर एब्सेंट हो जाएगा तो आपको ये देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट इज बी वन यानी थायमीन, जिसकी वजह से होता है बेरी बेरी, जिसको आप लोग वर्निक कार्साकोफ सिंड्रोम या सेरिब्रल बेरी बेरी के नाम से भी जानते हैं, और पॉलीन्यूराइटिस। अगला है vitamin B two means riboflavin, जिससे इन्फ्लेमेशन ऑफ टंग यानी ग्लोसाइटिस, काइलोसिस और एंगुलर स्टोमेटाइटिस, ये सारी प्रॉब्लम्स देखी जाती है। Vitamin B three niacin, pellagra होगा, इसको पेलाग्रा प्रिवेंटिंग फैक्टर भी बोला जाता है, पेलाग्रा प्रिवेंटिंग फैक्टर, इसकी डेफिशिएंसी से पेलाग्रा होगा। विटामिन बी फाइव यानी पैंटोथेनिक एसिड, इसकी डेफिशिएंसी से होता है बर्निंग फीट सिंड्रोम, जिसको आप बर्न, अ, वो बैलेंस बर्निंग फुट सिंड्रोम के नाम से भी जानते हैं, जिसमें पैर का जो फुट वाला रीजन होता है वो बहुत ज्यादा जलन करता है, ठीक है। इसके बाद विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन, पेरीफेरल न्यूराइटिस और hypochromic microcytic anaemia. What is this microcytic anaemia? देखो माइक्रोसाइटिक अनीमिया का मतलब होता है जब आरबीसी का नॉर्मल साइज ये है फॉर एग्जाम्पल, और अगर इसका साइज बहुत छोटा हो जाए, ठीक है, तो ये होता है microcytic anaemia. Micro means small size और मैक्रो मीन्स लार्ज साइज। चलिए next is vitamin B seven means, uh, biotin, जिसकी डेफिशिएंसी से डर्मेटाइटिस यानी स्किन इन्फेक्शंस और इसी के साथ anaemia, then loss of appetite, ये प्रॉब्लम्स होती हैं। Vitamin B nine folic acid, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है, इसकी डेफिशिएंसी से अगर एक प्रेग्नेंट महिला में ये डेफिशिएंट हो जाए तो इसकी डेफिशिएंसी से होता है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट। सुना होगा आप लोगों ने नाम, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट है ना, ये भी होता है। और बाकी मेगालोब्लास्टिक एनीमिया तो होगा ही। Next is vitamin B twelve, जिसके बारे में हम बहुत सारी बातें कर चुके हैं और इसकी डेफिशिएंसी से होता है pernicious anaemia. And last is vitamin B, uh, C, that is ascorbic acid, जिसकी डेफिशिएंसी से स्कर्वे सबसे बड़ी प्रॉब्लम। इसके बाद इन्फेंटाइल स्कर्वे, हीमोरेजिक टेंडेंसी जिसके अंदर हो जाती है, ब्लीडिंग गम्स वगैरह। Internal haemorrhage, gums becomes painful, swollen and spongy. ठीक है, तो ये सारे के सारे विटामिन है along with their deficiency disorders. ठीक है, आगे चलते हैं। सवाल है what are coenzymes and what are the biological functions of coenzyme. अब कोएंजाइम्स क्या होते हैं और उनके बायोलॉजिकल फंक्शंस क्या होते हैं ये आपको बताना है। देखो कोएंजाइम्स के अगर बारे में बात की जाए तो कोएंजाइम बहुत ही छोटे-छोटे से नॉन प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं जो कि एंजाइम के फंक्शन को बढ़ाने के लिए या फिर आप कह सकते हैं कि उसका साथ देने के लिए प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, Coenzymes are small non-protein molecules that work in conju-, uh, conjunction with enzyme to facilitate biochemical reactions, या फिर आप कह सकते हैं कि एंजाइम की हेल्प करने के लिए आपके कोएंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। They are often derived from vitamins and other nutrients. Coenzyme help enzyme catalyze reactions by serving as a carrier for, uh, chemical groups or electrons that are transferred during the reaction. देखो क्या होता है, जब भी एक रिएक्शन को एंजाइम कैटलाइज करता है, आप लोग एंजाइम चैप्टर पढ़ चुके हैं, तो ये जो किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चरल शिफ्ट करवाएँगे तभी तो जाकर प्रोडक्ट बनेगा, या तो किसी चीज को कैरी करेंगे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करेंगे तभी आपका प्रोडक्ट बनता है। तो उसी चीज को कैरी करने का, ट्रांसफर करने का जो काम करते हैं ना, वो कोएंजाइम्स करते हैं, ताकि आपकी जो बायोकेमिकल रिएक्शन है वो सही ढंग से और प्रॉपर मैनर में की जा सके। ठीक है, इसके काम के अगर बारे में बात की जाए तो क्या रिएक्शंस को कैटलाइज तो करेगा ही। Coenzyme can catalyze reaction but they are more effective when working with enzymes. वो अलग से काम भी कर सकते हैं, लेकिन अगर एंजाइम के साथ मिलकर वो काम करे तो वो ज्यादा इफेक्टिव तरीके से काम कर सकते हैं। दूसरा है कैरी इलेक्ट्रॉन्स, हाइड्रोजन एटम और केमिकल ग्रुप्स, यही मैंने आपको बताया है। Coenzyme can act as carriers of these substances, जैसे कि NADH है जो कि इलेक्ट्रॉन्स कैरी करता है एक रिएक्शन में, है ना। कोएंजाइम ही NADH किसका है, विटामिन जो आपका, अ, ये होता है ना नियासिन, यानी बी थ्री, ठीक है, इसी का ही कोएंजाइम है आपका ये NADH। Next is assist in energy coupling reactions. जो भी आपके एनर्जी कपलिंग रिएक्शंस होती है उसके अंदर इंट्रा ये जो कोएंजाइम्स होते हैं ये बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं उस रिएक्शन को आगे की तरफ बढ़ाने के लिए, और केमिकल पाथवेज को एक डायरेक्शन प्रोवाइड करने का भी काम इन्हीं का होता है।
Coenzyme can help chemical pathways जैसे कि ईटीसी यानी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होती है, सिट्रिक एसिड साइकिल है, क्रेब्स साइकिल जिसको बोला जाता है, इनके अंदर भी काम करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, give the functions and deficiency disorders of vitamin B twelve, यानी कि साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन इसके क्या-क्या फंक्शंस होते हैं और क्या-क्या इसकी वजह से डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, ये आपको बताना है। सबसे पहले अगर फंक्शंस के बारे में बात की जाए तो बहुत सारे इसके रोल हैं। देखो, ये सबसे कॉम्प्लेक्स विटामिन है अमंग ऑल द विटामिन्स। और इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज है कि इसका कोई भी प्लांट बेस्ड सोर्स नहीं होता है। तो अगर कोई वीगन इंसान है, ठीक है, कि हम तो सिर्फ सिर्फ प्लांट बेस्ड चीजें खाते हैं, उनके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी बहुत कॉमन होती है। ठीक है, इसकी डेफिशिएंसी को सही करने के लिए अगर बात की जाए तो कर्ड खाया जा सकता है अगर कोई वेजिटेरियन है, वीगन की बात नहीं कर रही हूँ, वेजिटेरियन है तो। चलिए, DNA and RNA synthesis, vitamin B twelve दोनों को बनाने के लिए काफी ज्यादा हेल्प करता है, दोनों ही जेनेटिक मटेरियल है, न्यूक्लिक एसिड्स है, न्यूक्लिक एसिड्स, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और राइबोन्यूक्लिक एसिड, इनको बनाने में हेल्प करेगा। रेड ब्लड सेल फॉर्मेशन, बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको बताया था ये क्या है, ये एक हेमेटोपोइटिक विटामिन होता है, यानी इसका काम है ब्लड सेल्स को बनाने का। ठीक है, तो विटामिन बी ट्वेल्व आपके रेड ब्लड सेल के फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। नर्व फंक्शन में भी ये रिस्पॉन्सिबल होगा। इसी के साथ ही साथ एनर्जी भी प्रोड्यूस करने में हेल्प करेगा। इससे आपको एनर्जी नहीं मिलेगी, ये क्या करेगा, ये जो भी आप खाना खाते हो उसका मेटाबोलाइजेशन करता है ताकि उस खाने से आपको एनर्जी मिले। तो दोनों बातों में फर्क समझिएगा। इसके बाद प्रोटीन मेटाबॉलिज्म, प्रोटीन के मेटाबोलाइजेशन में भी हेल्प करता है विटामिन बी ट्वेल्व होगा। अब इसके अगर डेफिशिएंसी देखी जाए तो इसकी डेफिशिएंसी से क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं वो सुनिए। सबसे पहला है एनीमिया, यानी डेफिशिएंसी ऑफ ब्लड, जिसके अंदर fatigueness, paleness, shortness of breathing, headaches and dizziness आपको देखने के लिए मिल सकती है। ठीक है, anaemia means deficiency of blood, और वो भी पर्नीशियस अनीमिया, पर्नीशियस अनीमिया, तो ये भी याद रखना। दूसरा है नर्व डैमेज। अब नर्व डैमेज कैसे, देखिए क्या करेगा, नर्व डैमेज के अंदर नमनेस, टिंगलिंग हो जाती है हैंड की, फीट की, पूरी तरीके से बैलेंस खत्म हो जाता है आपकी बॉडी का, और कंसंट्रेशन करने की जो प्रॉब्लम्स है, है ना, पावर है, वो भी पूरी तरीके से धीरे-धीरे कम होना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपकी जो नर्व सेल्स है वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाएँगी। नर्व इंपल्स ट्रांसमिशन, ये नाम अगर आप लोगों ने सुना हो, इसमें हेल्प करेगा vitamin B twelve. In severe cases it can lead to confusion, dementia, psychosis and hallucination. देख रहे हो, तो बहुत सारी सीवियर कंडीशंस हो जाती हैं नर्व डैमेज में, क्योंकि तुम्हारी बॉडी को कौन चला रहा है? न्यूरॉन्स। ठीक है, हर एक इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट कौन कर रहा है? न्यूरॉन्स। समझे? चलिए next is heart failure. Heart failure के भी खतरा हो जाता है और किसकी वजह से होगा? जो एनीमिया होता है ना, ब्लड की डेफिशिएंसी, उसकी वजह से। Then autoimmune disorder, vitamin B12 deficiency is linked to autoimmune disorders जैसे कि diabetes, type 1 diabetes, myasthenia gravis, Hashimoto disease, rheumatoid arthritis etcetera. ये सारी की सारी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स है जो कि विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से हो सकती है। ठीक है, अब आगे चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। सवाल हमारे पास है, write the name of coenzymes of vitamin B complexes. अब विटामिन बी के जितने भी कोएंजाइम्स हैं उनका नाम आपको लिखना है। ठीक है, अब नाम लिख लो, उसके काम भी लिख लो तो अच्छी बात हो जाएगी। ये विटामिन है, ये कोएंजाइम और इनके फंक्शंस, जैसे कि बी वन यानी थायमीन, जिसका जो कोएंजाइम है that is thiamine pyrophosphate. Simply आपको ये भी देखने के लिए मिल सकता है, तो आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद करनी है। ठीक है, नाम तो आप इजीली याद कर लोगे कि किस विटामिन का है, क्योंकि हर एक कोएंजाइम के नाम में उसके विटामिन का नाम छुपा ही है, समझे। फंक्शन के बारे में बात की जाए तो जो डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शंस होती है उनमें हेल्प करेगा ये टीपीपी। इसके बाद बी ट्वेल्व, बी टू यानी राइबोफ्लेविन, जिससे बनता है एफ ए डी यानी फ्लेविन, अ, एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, और F M N flavin mononucleotide. देख लो, फ्लेविन फ्लेविन, तो नाम याद करना इजी है, लेकिन फुल फॉर्म याद जरूर कर लेना। ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस के अंदर आप इनको क्या करेंगे, जिसके अंदर दो हाइड्रोजन एटम इन्वॉल्व होते हैं उसको कैटलाइज करना है। बी थ्री यानी नियासिन, ये तो आपने सुना ही होगा, N A D, N A D P, nicotinamide adenine dinucleotide और निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट। ठीक है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस को ही कैटलाइज करेगा, लेकिन उसको जिसके अंदर हाइड्राइड आयन इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट इज बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन, जिससे बनता है पायरिडॉक्सल फॉस्फेट, और ये बहुत सारी अमीनो ग्रुप्स की जो रिएक्शंस होती हैं उसको कैटलाइज करेगा। बी ट्वेल्व मीन्स साइनोकोबालामिन, जिससे मिथाइल कोबालामिन और डीऑक्सी एडिनॉक्सी कोबालामिन, ये आपका एक कोएंजाइम है जो इससे बनेगा, और ये इंट्रामोलिकुलर रीअरेंजमेंट रिएक्शंस जो होती है उनको कैटलाइज करने का काम करेगा। Next is biotin B seven, ठीक है, जिससे बायोसाइटिन या सिंपली इसको बायोटिन भी बोला जाता है, है ना, ये कार्बोक्सिलेशन रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं। इसके बाद लास्ट फॉलिक एसिड यानी बी नाइन, Pantothenic acid B five. B nine से बनता है टेट्राहाइड्रोफोलेट यानी कि एफ एच फोर, और ये carrier of one carbon unit जैसे कि फॉर्मिल ग्रुप्स की जो रिएक्शंस होती है उनको ये कैटलाइज करेंगे। And last is pantothenic acid, जिससे बहुत फेमस एक आपका कोएंजाइम बनता है, जिसका नाम है कोएंजाइम ए, जो बहुत नंबर ऑफ रिएक्शंस के अंदर यूज की जाती है और मेनली इसका काम होता है एसाइल ग्रुप्स का कैरियर, ठीक है, जैसे कि आपकी बीटा ऑक्सीडेशन ऑफ फैटी एसिड के अंदर, है ना। तो ये है आपके पास ऐसे दस सवाल इस चैप्टर के विटामिन्स के जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो प्रीवियस ईयर में सबसे ज्यादा रिपीट हुए हैं, ठीक है। तो आई होप इस सवाल से इन प्रॉब्लम इन क्वेश्चन से आपको कोई भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगली वीडियो में मिलेंगे इसी तरीके से नए चैप्टर के टॉप टेन क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए stay tuned pharmacy India live. Thank you.